हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताएंगे पीएफ संबंधी एक और बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप भी अपना पीएफ का पैसा निकालना चाहते हो तो उसके लिए दोस्तों आपकी केवाईसी होना जरूरी है। और केवाईसी के अंदर आपका बैंक, पैन और आधार या पासपोर्ट आपका अप्रूव्ड होना चाहिए। जैसे आपको यहाँ फोटो के माध्यम से मैं समझा रहा हूँ और दिखा भी रहा हूँ। इस प्रकार से जब आपका अप्रूव्ड होगा तभी जाके आप अपना पीएफ विड्रॉल का फॉर्म भर पाओगे। चाहे आप अपना एडवांस निकालो पैसा पीएफ का, चाहे आप अपना फुल एंड फाइनल का पैसा निकालो, लेकिन उसके लिए जैसे जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ आपकी केवाईसी अप्रूव्ड होना जरूरी है, तभी जाके आप विड्रॉल का फॉर्म भर पाओगे ऑनलाइन प्रोसेस से। और बैंक की केवाईसी, ठीक है, तो केवाईसी वाले ऑप्शन पर मैनेज करके जब क्लिक आप करते हो तो केवाईसी का ऑप्शन आता है। उसके बाद जब आपका बैंक की डिटेल आपको भरनी होती है, वो प्रोसेस आपको मैं पूरा बताऊंगा कि किस प्रकार से आप भी अपना बैंक, पैन, पासपोर्ट को कैसे छड़ा पाओगे अपने यूएनए या पीएफ के साथ। तो ये सब कुछ आपको कंप्लीटली बताऊंगा, तो आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो के अंत तक आपको पूरा बने रहना है। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम पीएफ से संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ।
सबसे पहले दोस्तों आपको epfo टाइप कर देना है गूगल पर, ठीक है। और उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का कुछ इंटरफेस आएगा। अब आपको दोस्तों यहाँ पर यूएन का जो ऑप्शन दिखता है ये वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करके आते हो तो आपके सामने इसका जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से आ जाता है। ये बैनर जो आता है इसको आपको यहाँ से हटा देना है। जब आप बैनर को हटा देते हो तो आपके सामने यहाँ पर ये आ जाता है लॉगिन होने का ऑप्शन, ठीक है। लॉगिन होने के लिए आपको सब पता होगा, अगर नहीं पता है तो आपको यहाँ पर अपना यूएनए नंबर डाल देना है, यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डाल देना है, ये कैप्चा आपको यहाँ पर डाल देना है, साइन इन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको एक ओटीपी आएगा आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है ना उसके ऊपर, उस ओटीपी को डालने का एक ऑप्शन होता है, तब जाके आप लॉगिन होते हो। तो चलिए मैं फटाफट यहाँ से यूएनए नंबर पासवर्ड डाल के कैप्चा डाल के साइन इन करता हूँ। देख सकते हो आपको एक लॉगिन सेकंड फैक्टर का एक ऑप्शन आ गया है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपना ओटीपी डालना होता है, मैं जैसे जैसे आपको बताता हूँ वैसे वैसे ध्यान देना है। यहाँ पर आपको ओटीपी डालना है, वन टाइम पासवर्ड, ये कैप्चा जो आपको यहाँ पर नजर आ रहा है इस कैप्चा को आपको यहाँ पर डाल देना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ से डाल के सबमिट पर क्लिक करता हूँ। दोस्तों जब आप लॉगिन हो जाओगे ना तो उसके बाद में दोस्तों आपको केवाईसी कैसे छड़ाना है वह मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखता है, ठीक है, यहाँ पर आपको मैनेज वाले ऑप्शन पर यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करके आते हो, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाता है एक ऑप्शन जिसके अंदर आपको लिख रहा है केवाईसी, ठीक है। यही ऑप्शन आपका इम्पोर्टेंट को ऑप्शन होता है, यहीं से हम हमारा बैंक को अपडेट के लिए डालते हैं, ठीक हो। कंपनी यहाँ से उसको अप्रूव देती है। तो चलिए फटाफट मैं इस पर क्लिक करके अपनी केवाईसी को करता हूँ। दोस्तों जब आप इस पर क्लिक कर दोगे ना तो आपको यहाँ पर ऑप्शन आएगा केवाईसी करने के लिए। यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको नज़र आते हैं, इन तीनों ऑप्शनों की आप केवाईसी कर सकते हो, ठीक है। ओनली फॉर अपडेट के लिए आप डाल सकते हो, कंपनी ही अप्रूव्ड आपको करके देगी, याद रखना इस बात को, ठीक है। यहाँ पर आपको सबसे पहले दिखता है ऑप्शन बैंक का, उसके बाद दिखता है पैन का, उसके बाद दिखता है आपको पासवर्ड का, ठीक है। इन तीनों को आप अपडेट के लिए डाल सकते हो। कैसे डालते हैं वह प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जो हम डाल रहे हैं वह है बैंक, ठीक है। तो बैंक को कैसे डालते हैं उस पर मैं आपको ये वीडियो बना के दिखा रहा हूँ और आपको सिखा भी रहा हूँ, ठीक है। सिंपली प्रोसेस है, आपको बैंक वाले ऑप्शन जो यहाँ दिख रहा है इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर जब आप क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर लिखा आ जाता है कि आपका जो केवाईसी आप कर रहे हो बैंक का ऑप्शन खुल चुका है, आप अपनी केवाईसी करिए। तो नीचे की तरफ आपको ऑप्शन दिखते हैं, तो चलिए इनको मैं ऊपर की तरफ आपको थोड़ा कर ले चलता हूँ ताकि आपको ये सही से समझ में आए। ऊपर की तरफ लेता हूँ, इनको देना है। यहाँ पर आप अपना जो बैंक चढ़ाते हो, बैंक को अपडेट के लिए डालते हो, वह आपको प्रॉपर जो भी बैंक है आपका वह आपको यहाँ पर डाल देना, उसका बैंक के अकाउंट नंबर, ठीक है। तो बैंक के अकाउंट नंबर यहाँ पर डाल देना है और दोबारा वही अकाउंट को आपको यहाँ पर डाल देना है कंफर्म बैंक अकाउंट, मतलब कि जो आपने यहाँ पर डाला था फर्स्ट में बैंक अकाउंट नंबर के अंदर, वही आपको कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर के अंदर वही नंबर डालना है, ठीक है। याद आपको समझ में आ गया, याद रखना इस बात को, ठीक है। अब आपको दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन और दिखता है जिसके अंदर लिखा हुआ है बैंक के आईएफएससी, ठीक है। तो हर बैंक का एक आईएफएससी कोड होता है, वही आईएफएससी कोड आपको इसमें डाल देना है। अब वो आपको कहाँ से मिलेगा, आप अपने बैंक की जो पासबुक है ना उसको देखना, उसके अंदर ही आईएफएससी नाम के बाद जो भी होता है उसको आपको लिखना है, ठीक है। याद रखें बीच में एक जीरो भी आती है, उसको आप सही से भरना, ठीक है। उसके बाद में आपको एक ऑप्शन यहाँ पर नज़र आता है जिसमें लिखा होता है आईएफएससी को वेरीफाई करना, ठीक है। तो उस पर आपको क्लिक करके वेरीफाई करना होता है आईएफएससी अकाउंट नंबर को। तो चलिए फटाफट हम यहाँ से हमारा जो डिटेल है जो मैं आपको बता चुका हूँ, बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर डालूंगा, कन्फर्म में डालूंगा, आईएफएससी डालता हूँ, लाइव में आपको दिखा देता हूँ। अब दोस्तों आप यहाँ देखिए, आपको दिख रहा होगा जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ना वैसे वैसे आपको ध्यान देना है। यहाँ पर आप देख पाओगे तो यहाँ पर आपको डॉट डॉट में आपको अकाउंट नंबर नज़र आएंगे, ठीक है। यहाँ से आपको कंफर्म हमने कर लिया है, वह भी मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ से बैंक आईएफएससी में डाल चुका हूँ। उसके बाद में वेरीफाई आईएफएससी जो लिख रहा है ब्लू कलर में, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। हमारे जो यहाँ पर आईएफएससी कोड लगा है उसको ये ऑनलाइन तरीके से प्रोसेस से इसको अप्रूव सॉरी इसको वेरीफाइड करेगा इसको। तो चलिए इस पर मैं पहले क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको आईएफएससी दिख रहा होगा वेरीफाइड का ऑप्शन, इस ओके पर मैं क्लिक कर दूंगा, आप भी कर। अब दोस्तों आप यहाँ देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो बैंक का जो ब्रांच है, ब्रांच का नेम आपको यहाँ नज़र आएगा। आप चेक कर लेना कि यही है क्या आपकी बैंक, आपका बैंक का नेम यहाँ पर नज़र आएगा, ठीक है। नीचे की तरफ आपको एक चौकोर नज़र आता है, उसके बाद आपको नीचे का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना होता है। मैं आपको ऊपर की तरफ थोड़ा लाता हूँ तब जाके आपको जो है प्रॉपर दिखेगा और तब वह आपको करना ज़रूरी है। तो चलिए मैं इसको ले लेता हूँ ऊपर की तरफ थोड़ा।
पर एक चौकोर सा दिख रहा होगा, इस चौकोर पर मैं क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ एक सेव का ऑप्शन आपको दिखेगा, इस ऑप्शन पर आपको भी क्लिक कर देना। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर चौकोर पर क्लिक करके सेव पर क्लिक कर देता हूँ।
फिर दोस्तों आप अगर देखोगे तो आपको एक ओटीपी आएगा, आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है ना उसके ऊपर एक ओटीपी भेज दिया गया है। जो आपका ईपीएफ ऑफिस होता है वह इसको ऑटोमेटिकली प्रोसेस से भेजता है। फिर आपको एंटर ओटीपी वाला जो ऑप्शन होता है इस ऑप्शन पर आपको अपना जो ओटीपी आया है सिक्स डिजिट का वह आता है, आप आराम से देख के सही से यहाँ डालने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है ब्लू कलर पर, ठीक है। जब आपका यहाँ पर सबमिट प्रोसेस हो जाएगा तो आपको यहाँ लिखा आता है कि आपकी जो केवाईसी है वह आधार कार्ड से linked mobile number will be submitted, KYC हो चुकी है आपकी। और लिखा आता है आपका bank account number verification is under process, notification has been sent to your mobile number, मतलब कि आपके मोबाइल नंबर पर यह इसका मैसेज भेज दिया गया है और उस पर लिखा गया है कि आपकी केवाईसी है वह वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस है। और अगर उसका स्टेटस अगर आप चेक करते हैं तो केवाईसी पेंडिंग अप्रूवल के अंदर वह दिखाता है वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस। आप यहाँ डेट में देख सकते हो, आज की तारीख का यह डेट आपको दिख रहा होगा, पाँच अप्रैल दो हज़ार चौबीस का यह प्रेजेंट का ही आपको रिकॉर्ड में दिखा रहा हूँ और आपको यहाँ दिख रहा होगा वेरिफिकेशन अंडर, अंडर प्रोसेस, ठीक है। लेकिन इसका मैं आपको एक बैक साइड में एक फोटो के माध्यम से समझाता हूँ। जब आप इसका स्टेटस चेक करते हो कुछ दिनों बाद तो आपको दिखाता है pending with employee for digital signature. ये मैं बैक डेट का आपको दिखा रहा हूँ रिकॉर्ड, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो pending with employee for digital signature, मतलब कि यहाँ पर बोला जा रहा है वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस के बाद ये ऑप्शन आपको नजर आने लगेगा। आपकी केवाईसी अभी तक अप्रूव्ड नहीं हुई है, मैं आपको बता देता हूँ। जब तक आपकी केवाईसी अप्रूव्ड नहीं होगी इस केवाईसी को आपकी कंपनी ही इसको अप्रूव करके देगी। जब कंपनी इसको डीएससी या ई सिग्नेचर से अप्रूव कर देगी तो आपको लिखा आ जाएगा कुछ प्रकार से स्टेटस, आप उसका चेक करोगे तो लिखा आएगा आपको स्टेटस अप्रूव्ड, ठीक है। और इसमें लिखा आएगा आपको जो भी डीएससी से किया है या ई साइन से किया है वह प्रोसेस लिखा जाता है, ठीक है। तो अप्रूव्ड आपका कुछ इस प्रकार से लिखा आ जाएगा। जब आपका अप्रूव्ड हो जाएगा तो तब आप अपना पीएफ का पैसा आराम से ऑनलाइन प्रोसेस से निकाल पाओगे, ठीक है। विड्रॉल का फॉर्म आप आराम से भर पाओगे। और अगर आपकी केवाईसी अप्रूव्ड हो जाती है तो उसके बाद आप तुरंत अपना पीएफ विड्रॉल का फॉर्म लगा सकते हो। चाहे आप अपना पीएफ का पैसा एडवांस में निकालो, चाहे आप अपना फुल एंड फाइनल में पीएफ का पैसा निकालो, ठीक है। तो यहाँ पर केवाईसी का जो प्रोसेस है अप्रूव्ड का वह आपको बता दिया है, आपकी कंपनी ही इसको अप्रूव करके देती है। और दोस्तों अगर आपकी केवाईसी बहुत दिनों से pending with the for digital signature दिखा रही है तो दोस्तों उसको अप्रूव आपकी कंपनी नहीं कर रही है, तो दोस्तों उसका आपको यह वीडियो मेरा देख लेना। थंबनेल के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ, फोटो आपको दिख रहा होगा। चैनल पर चले जाना SANU GODIYAL पर, आपको ये वीडियो देख लेना है। आपकी केवाईसी जल्द ही अप्रूव हो जाएगी, ठीक है। एक से दो दिन के अंदर आप इस वीडियो को पूरा देख लेना और इस प्रोसेस को आप करना और अपने अनुसार इसको डालना, जैसे जैसे मैंने वीडियो में समझाया वैसे वैसे आप डालना, ठीक है। आपकी केवाईसी अपलोड हो जाएगी। थंबनेल में जाके ये वीडियो देख लेना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। चैनल पर विजिट करोगे तब जाके ये मिलेगा, थंबनेल को देख लो आप, ठीक है। ये वीडियो जरूर देख लेना। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जो प्रोसेस बताया है आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से आप भी अपनी केवाईसी को अपडेट के लिए डाल सकते हो। ओनली फॉर अपडेट, अप्रूव्ड आपकी कंपनी करके देगी, एम्प्लॉयर आपका करके देगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और पीएफ से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।